हलो फ्रेंड्स डिलिश्यस रेस्पीज भाय आर्थी में मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो आज मैंने बनाए है फरे और मुझे मम्मी जी ने पूरा गाइड किया है कि इसको कैसे बनाना है तो सबसे पहले मैंने एक पैन में लिया है तेल उसमें डाला है प्रेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे और हेल्थ के परपस से भी देखें तो बहुत ही हेल्दी होते हैं बहुत ज़्यादा ओयल और मसाले इसमें नहीं लगते हैं थोड़ा सा धनिया पत्ती डाल दिया है तो ममी आटे भी इसमें दो तरीके से हम गूल सकते हैं तो ममी दूर्च आज ऐसे वाला गूले गरम पाणी से भी गूल सकते हैं थंड़े पानी से भी गूल सकते हैं हा तो मैंने अभी लिया है एक कप पानी उसमें डाला है瞬्र। थोड़ा सा नमक और अजवाइन और एक कप आटा ही इसमें डाल के असको ढूग के रख दे थोड़ा सा पानी डालेंगे ना नहीं तो ऐसे भी अराम से गुढ़ जाता है Super क्योंकि आटा थोड़ा सा गरम है अभी तो छीक रहे गा बस इसको हम थोड़ा ज़रोत होगी तो पानी में डालूगी इसका मैंने एक डो pick कर लियाए सोफ्ट सी डौ बनाएं थोड़ा सा ओइल लगा लेंगे हाथ में बहुत बढ़िया हाइस को अच्छे से मचल के गूथ लिया है बहुत टेश्टी होता है हाँ अब इसको हम छोटी-छोटी सी इसकी लोई बनाएंगे और इसको हम बेल लेंगे चाहें तो हमें एक पड़ी रोटी बना कर भी इसमें छोटी-छोटी सी किसी भी कुकी कटर से काट के सब बराबर cya जाएंगी है न आजका किसी किसी ऑड़ी से देख लो शोटी हो बड़ी हो隻 हाइज्ण से बोटी बना सकते हैं बस इसको भरेंगे और हलका सा प्रेस करेंगे बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी है, हेल्दी है एक बार इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ करें तो बहुत ही आपको पसंद भी आएगी औरने के लिए और यह उरत के भी भर सकते हैं चनिक दाल के भी बफेस्ट बननाएक की भर सकते हैं आप स्ट्षी पहर को बनाता है अब एक स्टेशी मेर में इस लगा लेंगे जैसे कि स्ट्री में इडल को सिंट करेंगे बहुत जादा इसमें ऑईल नहीं लगता वैसे तो इसको ममी बनाने के बाद जैसे हम इडली को फ्राई करते हैं वैसे ये भी फ्राई होते हैं लेकिन आज मैं प्लेन बनाऊंगी ये तो इस्टीम किया हुआ है बहुत अच्छा है तो बस ये मैंने इसको बारा मिनट के लिए कितने एकदम परफेक्ट बने हैं बहुत अच्छे बने हैं एक बारा पिस रेस्पी को जरूर ट्राए करें बहुत पुरानी रेस्पी है हम सभी जानते हैं और बहुत ही हेल्दी है तो अगर आपको ये पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को झाल झाल